इसलिए आप विद्वा बिलाब कर रहे हैं और आपके स्क्रिप्ट लिखने वाले लोग आपको गलत नमस्कार मैं मिनिस और आप देख रहे हैं मिडिया दर्सन देश के ग्रीह मंत्री अमीद साज बिहार के मुझफर पूर दौरे पे पहुंचे थे जहां उन्होंने बिहार म अब क्या कुछ कहा आई यह सुभी साजी थिहार दोरे पर आएक है मुझफर पूर देख रहे हैं हम लोग बराबर कहते हैं कि इतना मन को रहे हैं इतना बार मन को इतना बार आप आप गदो यह जो बहुत आपको इस स्क्रिप्ट आपका लिखता है कि स्क्रिप्ट को कही एक थोड़ निखने है और जब बोलते हैं तो जन्तत्तं करते हैं कि बोलो और को जन्ता बोलती ही नहीं है तो फित्या कुछ सही बात बोलिएगा और हट Puisसे बोलिएगा संचान के साथ बोलिएगा थो लोग उखतेगा विचाज़ोंब करें आपाइब करें हैं, वैसे भासंदे के चलेगा कर और को सिर्वा धर्ट से क्या थ्या करें। सत्थ बोलिये, आप भासंदे ट्याती ऑधारिश्य जन्ना करें। आब करें कि भार्टी जन्तापार्टी की सरकार इसमीर विसमें जातिया धारिण जन्ना की फैसला हुआ, त्वी लेकिन आपको यह बताना चाहिता कि भिहार, इभान, मंदल ने जो बार कृस्तावच पारिप्किया देश टेश वर जातिया जन्ना कराने का आपको यह बताना चाहिएता न कि जन्ता दल उनाइटेट के 11 सांसदों का प्रतिमिधी मंदल आप से मिलकर आप से जाती आधारित कंणा देश भर में किराने का देश आपको यह बताना चाहिएता न कि धिहार के मुख मंतरी माने निपीश कुमार्दी कि सभी दलों के पृतिमिधी मंडल के साथ और मांगिया था उन्हें हम ने उसको रिजेक्ट करने यह बताना चाहिए यह सचा ही है और अगर आपका चरित्र ही दोरा है आप दोरे चरित्र के विक्ति हैं आप एक तरफ कर रहे हैं कि जाती आधारिक गन्ना कराने का जो भैसला दियार नहुआ आपकी पार्टी सरकार में सामिर की लेकिन दूसरी तरफ चाहती आधारिक गन्ना को रोकने के लिए आपने पूरा खड़यंत्र किया पटना हाई कोट में याचिका दायर करवाया सुप्रीम कोट में यहां से जब खारी जो गया तो सुप्रीम कोट में कि कि विए इमांदारी से बताना चाहिता है तो आपको इमांदारी से बताना चाहिता था कि हम सरकार में थे जरूर लेकिन हम भीतर भीतर खड़यंत्र कर रहेते इसको रोकने का ये बात आपको बताना चीज़, तो आपका तो फिद्रत ही है, आपका चरित्र ही दोहरा है, आप दोहरे चरित्र के वेक्ति हैं, आप कह रहे हैं कि आखड़ा गलत है, अरे भाई आखड़ा अगर गलत है, आपका आज एलान कर देते हैं मुझा फर्पुर में, कि हम देश भर में जाती अधारित जंगन्ना कराएंगे और विहार में जो गलत आखड़ा है उसको हम गलत सावित करेंगे गलत सावित करिए करना धना है नि तो यह क्यों आते हैं बिहार इस तरह की पजूर बात करने के लिए बिहार में आप आपने कहा कि अति पिछणों की संक्या गड़ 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 अति पिछणों की संक्या 29% आपको ग्रीम अंतिर की कोई ज्यान नहीं है बिहार में अति पिछ़ए वर्ग के लोगों संक्या के बाद बढ़ गया संक्या पिछुनों की संख्या बढ़ गई और दोनों मिला के पिछड़े और ती पिछड़े मिला के 62% हो गए 63% तो ये न आपको बताना थी था तो आप की सच्चाई बोल नहीं नहीं बोलो बोलो है कि नहीं है कि नहीं अरे ऐसे तोड़ी होता है सच बात भलिए आपको कहना ची था सीना टोक के यहां हमने कराया था और हमने खड़ेंद्र किया इसको रोकने के लिए लें सुप्रीम कोड मेरी बात नहीं माने ये सचाई था और इमांदारी की और इमांदारी से आप अता तुभार की एक जत्ता पाटी का क्यारा बेकर नकाव हो गया है इसलिए आप विद्वा बिला कर रहे हैं और आपके स्क्रिप्ट लिखने वाले लोग आपको गलत सलागे आप कहा रहे हैं ससक्तिक करन नितीज कुमार जी से आधर्मी ग्री मंत्री जी नितीज कुमार जी से ससक्तिक करन समझे ससक्तिक करन कैसे किया जाता है नितीज कुमार जी से जानिये नितीज कुमार जी 2005 में मुक्रमंत्री बने और अंतिम में दोहजार बांट के अंतिम में और दोहजार छे में बिहार में अती पिछडे वर्ग को 20% का आरक्षन उन्हें पंचायतों में दिया पंचायती राजवबस्ता में दिया 2007 में उन्होंने नगर निकाय में 20% का अरक्षन दिया और उसके कारण आज लाखों की संक्या में अती पिछड़े वर्ग के लोग पंचाइती राजवबस्था में और नगर निकाय में आप हिजाब जुड़ा रहे हैं आई-ाई-की का अरे आई-ाई-की में 20 लड़का के 18 लड़का के तो सिट्वे है तो हमें 20 को में कैगोरी जर्वे संदेर हैं आप बड़ा पीट कपता पा रहे हैं आप न नितीज कुमार जी ने लाखों को लोगों को ससक्त किया है अच्छी पिछले वर के लोगों को नितीज कुमार जी से सक कैसे किया जाता है आप बात कर रहे हैं महिला संसक्तिकरण महिला संसक्तिकरण के को यान है अपको नितीज कुमार जी ने पचास परतिसद का रक्षन दिया महिलाओं को पंचाय की राज मेवस्था में और नगर निकाय में 2013 में उन्होंने बिहार पुलिस सेवा में 33 परतिसद आरक्षन दिया महिलाओं को बिहार राज्य के सभी सरकारी सेवाओं में क्लास ओण का हो क्लास फॉर का हो सभी से महाम मैं 35 परतिसदक राक्षन थिया में आप क्या रक्षन की बार इस आरुवस्था करेह से आरक्षन लागु होगा तो इस गिल में लिखा हुआ है कि पहले जनगना होगा जनगना के बाद परिशीमन आयोग बनेगा और परिशीमन आयोग के निर्णे के बाद इसको लागु करने का निर्णे लिया जाए बाँ रहे कुनसा बिल लाएं इसके लिए भी सेश सत्र, संसत का भी सेश सत्र बुलाए अपने आपको महिमा मंडिक करने के लिए तो ऐसे ही ऐसे भी लगर लाना था तो नुवमबर में भी सेशन होगा न दिसम्बर में और इस दिसम्मर में सेशन होगा इसमें ले आते उसके लिए 27 बुलाने की क्या जरूरती तो फस गये सारे लोगों ने समर्थन कर दिया सब लोगों ने कहा कि खोदा पाड़ निकलिती है कि 27 सत्र बुला कि आप कहुंची करना चाहते थे वो ऐसा चीज जिसको अभी मिलना ही नहीं है दिखा रहा है ऐसे सब्जबाग ये सब्जबाग देखो जैसे 2014 में दिखाए थे ने सब्जबाग बिहार की और देश की जन्ता को 2014 में सब्जबागी न दिखाए थे दो कड़ोर लोगों को परतिवर सरुजगार देंगे सारा काला धन भापस लाएंगे हर गरीब के खता में 15 से 20 लाग पहुचाएंगे तब इसको एको आदमी के खता में 10 से 15 लाग रुपया नहीं गिया कितना रोजगार दिएगी ने मुझे अपरपूर में आके बताना की ता को कि हमने जो वादा किया था 2014 में कि दो कड़ोर लोगों को रोजगार देंगे तो नौ साल में 18 कड़ोर के बदले हमने इतना रोजगार दिया अध्यक्ष ललन सी जमकर अमीद सापर निसाना साधा और कहा कि यदि उन्हें बिहार में हुए जातिकत जनगन्ना के आकड़े गलत लग रहे हैं तो उन्हें खुले मन से यह कह देना चाहिए था कि मैं पूरे देश में जातिकत जनगन्ना के आकड़े जारी करवाओंगा और बिहार में हुए जातिकत जनगन्ना को गलत सावित करूँगा लेकिन उन्होंने बिल्कुल भी ऐसा कोई बयान नहीं दिया साथी साथ रोजगार के मुद्दे पर भी अमीद साको गेरा और कहा कि 10 साल हो गए अभी तक कितने युवाओं को रोजगार दिया है जबकि ब झाल